तो अगर आप मेरे पुराने सब्सक्राइबर होगे और मेरी सबी वीडियो को देखते होगे तो आपको बिलकुल अच्छे तरीके से याद होगा कि आज से दो-चार दिन पहले मैंने इसी बैटरी के उपर फुल डीटेल से एक वीडियो बनाए थी जिसके अंदर मैंने आपक बैटरी हो तो उसके लिए आप कैसे एक चार्ज़र बना सकते हो क्योंकि हमें इस ट्रायब की बैटरी को चार्ज करने के लिए चार्जर की जरूरत होती है तो आज की वीडियो के अंदर मैं वही चीज़ बता रहा हूं क्योंकि काफी दिन से मेरे पास काफी सारे लोग कमे by step एक एक चीज फुल डिटेल से आपको बताऊंगा तो वीडियो को बिल्कुल ध्यान से और सुरू से एंड तक देखना ताकि आपको सब कुछ अच्छे से एक बार में ही समझ आ जाए तो वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आप से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तब भी कि मेरे पास यह ट्रास्फार्मर है क्योंकि यह जो हमारी बैटरी है यह कौन सी हमारी 12 वोल्टेज की है तो यह जो हम ट्रास्फार्मर ले रहे हैं अब यह पैकिंग में है इसको मैं खूल के दिखा दो आपको बिल्कुल नए ट्रास्फार्मर है और इस ट्रास्फार्मर के पीछे और आगे 2 वायर होती है किसी के अंदर पीछे दो वायर और आगे तीन वायर होती है तो इसका क्या मतलब होता है इसके उपर मैंने डिटेल से वीडियों बना रखिए ट्रास्पार्मर के ऊपर तो आप जाके मेरे उस वीडियों के देख के समझ सकते हो कि यह ऐसा क्यों दिया होता है तो यहांपे देखिए अब हमें क्या करना है इसके लिए यह temps आँनात्वारसंफार्मर हो गया अब यह क्या करता है किDav करता है जैसे कि यह वाली जो वाएंगा है मलेकी जितनी वी बैटरी होती है वह तो सारी के सारी dc voltage पर काम करती हैं, तो dc voltage बनाने के लिए हम्में एक bridge rectifier बनाना पड़ता है, तो bridge rectifier किसी मदЦ से बनता है? हमारे यह diode की मदद से हम bridge rectifier बनाती है, yeah.es यहां पर चीज में आपको बताना चाहूंगा और जोम करके दिखा दूं ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए तो देखे इस टाइप का जब भी आप मार्केट से डायड लोगे तो उसके अंदर आपको क्या दिखेगा एक सैड तो आपको सिल्वर पट्टी दिखाई देगी दू और बतालेंगे तो सबसे पहले हम दोड़ायड को लेंगे अब दो डयड को हम क्या करेंगे सबसे पहले दो डायड को दो हम सिल्वर सैड से इसको ऐसे मोड लेंगे देखे और लुजिंग नहीं होनी चीए यह आपको अच्छे से काम करना है तो यह हमारा हो गया दो डाइड को हमने Silver side से मोड़ा है ठीक है यह मानेस side हो गया हमारा और यहां पर हम दो डाइड और लेंगे अब इसको हम क्या करेंगे Black side से मोड़ेंगी यह हमारा प्लस साइड का है तो यहां पर इस तरीके से हम इसको भी ऐसे मोड लेंगे यह देखे इस तरीके से हमें मोड ना है हमने बिल्कुल अच्छे से मोड लिया अब उसके बाद हमें क्या करना है यह दोनों डैड है हमारे अब इसके अंदर आपको confusion नहीं होनी चाहिए आप इस त हमने practically कर रहा हूं और जोम करके दिखा रहा हूं ताकि आपको कोई समझने में problem ना आए तो यह देखे इस तरीके से यह हमारा हो गया और यह वाली जो लैग होगी हमारी डैड की इसको हम इस तरीके से इसके साथ में मोड देंगे यहां पर इस तरीके से हमारा यह जो bridge rectifier है जैसे कि आपको मैंने बताई दिया कि यह जो हमारा transformer है यह 120-12 का है और step down transformer है step down का मतलब क्या होता है कि जैसे कि हम यहां से 220 voltage supply देंगे तो यहां पर हमें 12 volt मिलेगी लेकिन 12 कौन सी मिलेगी AC मिलेगी यहां पर DC supply आपको नहीं मिलेगी DC के लिए हमें क्या करना पड़ेगा यह bridge reactifier लगाना पड़ेगा जो कि हमने अभी बनाया है तो यह देखे किस तरीके से लगाएंगे तो पहले इस transformer को समझ लो आप एक बार मैं फिर से repeat कर देता हूं बाकी तो transformer वाली वीडियो के अंदर यह सारे चीज़े मैंने बता दी है कि मेरे transformer के अंदर क्या है कि दो वाय आती है इसके अंदर भी हमारी 12V आती है यह जो बीच वाली होती है इसके अंदर हमारी 0V आती है तो यहां पर क्या है कि अगर हमें 12V का transformer बनाना है तो सिर्फ दो ही वायर का यूज़ करना है आप इन में से कोई भी green वायर लेलू ब्लैक वाली तो रहेगी रहेगी तो यहा यहां पर आप हम क्या करेंगे इस तरीके से पहले इस वायर को अलग कर लेते हैं ताकि यह सोट ना हो जाए अपस में दूर दूर कर लेते हैं अब यहां से देखे मैं इसको supply दे रहा हूं यह हमारा mainboard है इसके अंदर supply दे रहा हूं अब यहां पर हमें चेक करना है कि यहां फार्मर है यहां पर voltage कितनी आ रही है तो इसके लिए मंटिमेटर का यूज करेंगे मल्टिमेटर को था करेंगे हमारा AC voltage है यह हमारा DC है तो क्योंकि यहां पर हमें C box यहाँ पे हम Q200 आख दिया है कि यहां पर कितनी ak मिलरी है तो जैसा कि मैं आपको बताया था था कि हमें बीच वाली है यह लेनी क्योंकि इस में 0 वोल्ट आते है तो इस तरीके हैं जया करेंग इलसेर रहेंगे इसको इसको आपका त्चे Explщее तो यह देखें, multimeter की screen पर आप देख सकते हो कि यहाँ पर हमें 15.5 के आसपास voltage सो कर रहा है, इसका मतलब यह है कि यह transformer बिल्कुल okay है, लेकिन आपके दिमाग में अभी यह चल रहा होगा कि यार यह जो transformer है, यह तो हमारा 12 voltage दिखाना चाहिए, यहाँ पर 15.5 या 4 volt दिखा रह है, तो यहाँ पर आपको बिल्कुल भी confusion नहीं होनी चाहिए, क्योंकि जब हम इस तरीके से कोई भी चीज की testing करते हैं, तो यहाँ पर यह हमारा open circuit testing कहलाता है, अभी इसके साथ में हमने कोई भी load नहीं जोड़ रखा है, जब हम इसके साथ में load जोड़ के check करेंगे, तो य यहाँ पर यह हमारी 12 ही voltage है, तो इस तरीके से हम दूसरी वायर को भी check करेंगे, तो इसको भी हम check कर लेते हैं, जो दूसरी हमारी green wire है, तो यहाँ पर देख़े, इस तरीके से जब हम check कर रहे है, तो यहाँ पर 14.87 ऐसे voltage सो कर रहा है तो यह भी लगबग हमारी सेम वोल्टेज है मल्टिमीटर कई बार कम ज्यादा कर देता है एक दो पॉइंट तो उसी वज़े से आप आपने देखे कभी 15 आ रही है कभी 14.9 आरी है तो यह जो हमारे ट्रास्फार्मर बिल्कुल ओक है इसी तरीओ करके यह भी पता चलिया कि यहां पर यहां के लिए अब इसको मल्टिमिटर को रखते हैं सायड में अब हमें क्या करना है यहाँ पर इस ब्रिज RAKTIFIRE के कनेक्षन करने हैं तो इसके लिए देखे अब जो हम चारजर बना रहे हैं यह 12 वोल्टेज के लिए बना रहे हैं तो देखे किस तरीके से हमें यहां पर वायर के connection करने हैं इस चीज को ध्यान से देख लो क्योंकि काफी सारे लोग यहें पर गलती करते हैं इस तरीके से अगर आप ब्रिज Daid baju को देखोगे तो यहां पर आपको क्या देखने के मिलेगा कि दो जो हमारे डायोड होगे उनके जो約 की हमारी एक सेड होगी और जो ब्लैक स्याइड तो डायोड की सिलवर पट्टी है यहां पर है और इसी तरीके से इसके अंदर देखोगे तो यह हमारे डायोड का बेलेग सैड है तो यहीं पर हमें वायर को जोड़ना है अब इस वाले पॉइंट कर दो ताकि short circuit ना हो और उसके बाद इस वायर को हम रग देंगे अगर आपके transformer के अंदर इस तरह किसे है तो आप इसे रग सकते हो इस तरीके से मोड के रग दो क्योंकि अभी फिलाल हमें इस कोई भी ज़रूरत नहीं है हमें दो वायर की जरूरत है तो यहां पे हम क्या करेंगे हमारी AC प्लाइश आती है तो एससे के अंदर प्लस-पायनस होते हैं तो जैसे कि मैंने आपको बताया था आप एक वायर को को हो कि मैंने यहां पे यहां पर जोड़ा है अब इसके अंदर क्या था कि इन धु पॉइंट पे तो हमने Xiaomi supply दी है 12 वोल्टेज की आप यहां पर यहर पे इस डो दो पॉंट है यहां पर dc voltage मिलना start हो जाएगी और dc voltage के लेंदर क्या होता है कि आपको पता ही है यह माइनस की होती है यह भी माइनस है तो यह जो माइनस माइनस वाले पॉइंट होते हैं तो यहां पर आपको प्लस सप्लाई मिलेगी और यहां पर यह चीज़े आपको ध्यान में रखनी है अब इसके लिए क्या है कि यहां पर हम वायर को जोड़ेंगे तो एक वायर हम और ताकि इससे हम किसी बैटरी के अंदर supply जोड सकें तो इसके लिए हम इस wire को जोडते हैं तो मैं क्या करता हूँ फटा-फट इस wire को जोड लेता हूँ उसके बाद आपको दिखाता है तो यह देखें यहाँ पे मैंने output वाली wire को भी जोड लिया है और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जो silver वाली side होगी दोनों वहाँ पे हमारी plus wire जुड़ेगी और जो black side होगा वहाँ पे हमारी minus वाली wire जुड़ेगी तो इतना हमने काम कर लिया है अब हम क्या करेंगे जो भी इसकी चिम्टी है इसको लगा लेंगे इसको आपको plus minus देख के लगाना है और ये market में easily आपको 10-15 रुपे की मिल जाएगी अगर आपको भी खरीद के लाए हो इस type की चिम्टी तो मुझे comment करके जुरूर बताना कि आपको market में ये कितने रुपे की मिली है उसके बाद देखे इस वाले pin में ऐसे hole है आप the soldering कर सकते हो या फिर ये जो hole है इसके अंदर से wire को निकालके भी इसे मोड़ सकते हो तो मैं यहाँ पर soldering नहीं करना हम इस तरीके से एक बार कर दे रहे हैं बाद में हम soldering भी कर लेंगे फिलाल इस तरीके से हमें करने के बाद इस तरीके से इसको लगा देना है तो बिना सोल्टरिंग के भी यह बिल्कुल मजबूतिक साथ जोड़ जाता है इसी तरीके से हमें इसके अंदर भी करना है तो मैं फटा-फट इस चिम्टी को भी जोड़ लेता हूं तो यह देखें य करते हैं अपने रेक्टिफायर के अंदर या तो हमारे बहुत जल्दी ब्लास्ट हो जाता है या फूल के खराब हो जाता है तो उसका कारण क्या है कि जब भी आप कपेस्टर लगाएं जैसे कि हमारे पास यह जो सरकिट है इस पर हमारी 12 वोल्टेज आ रहे हैं तो आपको वो वोल्टेज का ही कपेस्टर यूज करें जैसे कि यहां पर 12 आ रहा है तो 12 के 24 होता है लेकिन 24 का कपेस्टर नहीं आता तो यहां पर हम 25 वोल्टेज का कपेस्टर यूज कर रहे हैं तो इसको भी लगाना बिल्कुल असान है इसके अंदर क्या होता है कपेस्टर के अंदर हम हमारी मानेस की है और यह प्लस की है तो इसको भी आपको उसी तरीके से लगाना है अगर आपने गलती से भी इसको उल्टा लगा दिया तो यहां पर यह ब्लस्ट हो जाएगा तो यह चीज आपको ध्यान में रखनी है तो यहां पर हम इस कपेस्टर को भी फटा फट जोड ले आप यहां पर हम एक LED भी लगाएंगे तो इसके लिए हम यह डेड़ की LED यूज कर रहे हैं और इस LED के साथ में यह 1K कर रेजिस्टेंस यूज कर रहे हैं resistance यूज करने का मतलब यह है कि यहां पर जो voltage मिलेगी हमें 12 मिलेगी तो 12 voltage पर यह LED खराब हो जाएगी तो LED को खराब होने से बचाने के लिए यहां पर हम 1K का resistance यूज कर रहे हैं अब इसके अंदर क्या होता है कि LED के अंदर हमारी प्लस माइनस होती है तो LED के अंदर आपको यह चीज देखनी है तो यहां पर देखिए LED के अंदर एक लेग हमारी बड़ी है तो यह हमारी प्लस की है और यह जो छोटी लेग है यह मानस की है तो यह जो resistance होता है इसके अंदर प्लस वाले कहीं पर भी जोड सकते हो यह देखे इस तरीके से मैंने resistance को भी लगा लिया इसके अंदर इस तरीके से यह हमारा resistance लग चुका है अब यहां पे अधिकतर लोग क्या गलती करते हैं कि यहां पे जैसे LED को हमें इसके अंदर लगाना है तो वो direct लगा दिते तो direct लगाने से देखे problem क्या बनती है वो मैं आपको दिखा दू जैसे कि आपको पता है कि यह जो resistance मैंने लगाया प्लस वाली lag पे लगाया है तो यहाँ पे यह हमारी प्लस वाली lag है इसके साथ मैं एक बार मैं temporarily आपको जोड के दिखा रहा हूँ soldering अभी नहीं करूँगा इस तरीके से मैंने इसको लगा दिया और इस तरीके से हम इसके साथ मैं इस LED की इस lag को हम जोड देती है इस तरीके से मैंने जोड दिया कोई भी दिक्करण दिया यह पर और और यहां पर देखिया यह बारा वोल्टेज की मोर्टर है इसको बहुत के दिखा दूँं यह तरीक'े से बैटरी तो जैसे आप घर जाती है या फिर आप इसे निकाल देतेो तो भी यह जो हमारी LED है यह continue जलती रहेगी बैटरी की सप्लाई से यहां पर इसलिए हमें दूसरे डायोड का यूज करना पड़ेगा यह जो हमने पांचमा डायोड रखा है यह इसलिए रखा है ताकि लाइड जानेक बाद यह बैटरी की सप्लाई से LED हमारी ना जले तो इस के अंदर आप प्लस माइनस किसी भी लेक के अंदर इसको लगा सकते हो जैसे कि यह वाली जो पॉइंट है यहां पर प्लस की सप्लाई लगी है तो अगर आपको इस लेक पे इसको लगाना है तो आपको ब्लैक वाली से लगाना पड़ेगा और अगर आपको माइनस पर लग टख जाएगी डाट के तो मैं एक बार क्या करता ह। फटा-फट इसको लगा लेता हूं तो मैं पर एतना हमारा हम है। इसको फिर से पॉइंट पर लगा देना जैसे म। इस यहां पे ऐने लिटके से लगा अदर यहां पर यहां पर मैंने प्लस वाली मैं लगा दिक तो इस तरीके से उते हों कि अब हमारी डिए हैं प्लालिके से काम नहीं कर रही है है यह तब काम करेंगी जब सप्प्लाइद को मैं लगा रहा हूं और इसको मीलेगी नहीं जलेगी यहां पर देखेए अब हमारीवीड जल रही हैँ यहांपर सप्लाइभ चल भी ए और इस देख्यों हम निकाल देंगे तो यहांपर अब इसको मिलेगी तब यह लाइट जलेगे और यह देखें मैं आपको चेक भी करा दूं कि यहां पे सप्लाई आ रही है कि नहीं आ रही यह देखें 12 वोल्टेज की मेरे पास फट्टी वाली लाइट है इसको मैं दिखा दूं यह आज मार्किट में बहुत चल रही है और यह देखें तो यहां पर यह 12 वोल्टेज की लाइट बिल्कुल बढ़ी है तरीके से काम कर रही है और मोटर भी मैं आपको दिखा दूं यह दिखें यह हमारे पास 12 वोल्टेज की मोटर है इसको भी मैं चला के दिखा रहा हूं तो इस तरीके से यह जो हमारे ट्रास्पार्मर है बिल्कुल बढ़ी है तरीके से काम कर रहे हैं इसके अंदर कोई भी प्रोलम नहीं है तो इसी तरीके से आपको अपनी बैटरी के लिए इस तरीका चार्जर बनाना है किसे जो चीज मैं आज की वीडियो के अंदर आपको बताना चाहता है सब कुछ मैंने डिटेल से आपको समझा दिया है तो अगर आपके पास इस टैप का दो एंपेर का ट्रास्पार्मर है तो इस टैप की यूपियस वाली बैटरी है तो लगबग इस च पसंद आई हो बई तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो बई तो चैनल को सब्सक्राइब करें तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टोपिक साथ तब तक के लिए जैहिंत वंदे मातरम